नमस्कार दोस्तों ग्वाफिर्स आपको बहुत बहुत स्वागा थे हमाई टीचिंग प्रवाम जिक्षासी पर तो आज हम आपको प्रैक्टिस सेट का जो है कि 17 सेशन प्रेजेंट करने वाले हैं अभी तक मैंने 16 सेशन प्रेजेंट कर रखे हैं जिसकी प्लेलिस मैंने बना ज्यादा इंपोर्टेंट हैं इन से कोशन बनेंगे बनेंगे और वीडियो अगर आपको जिन्मिन लगती है सेशन सच्छे लगते हैं तो मैं आपसे यह कहूंगा जो भी वामेटीज होती है यानि जिससे सस्क्राइब हो गया लाइक हो गया या आपके उपर है अगर आपक होते हैं पहला कोशन देते हैं पहला कोशन है कि दिल्ली में अलावदिन खिल जी के साशनकाल की अवदी क्या थी वेरी वेरी इंपोर्टेंट लेकिए अलावदिन खिल जी से क्या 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 सबसे इंपोर्टेंट तो अलावदिन खिल जी से जो जो कोशन बनेंगे जैसे कि गर पूछा रहागा कि बच्पन का नाम क्या था लाओ दिन खेली के तो जो एक नमबर का कोशन है वो हो जाएगा आपका अली या गुर्षाष क्या हो जाएगा अली या गुर्षाष एक नमबर का कोशन है जो कि पूछा रहा सकता है अपरा सौरी का किला को पूछा रहागा या खामेद खान मस्जिद पूछा रहेगा, तो वो सब किसके द्वारा बनाए गया, खेलजी के द्वारा बनाए गया, ठीक है, धान लखेगा, 1260 से 1290 तक जो कारेकाल चला था, वो चला था गुलाम वंस का, ठीक है, गुलाम वंस का चला था, उसके बाद 1290 से 1320 तक जो चला था, वो चला था खेलजी वंस का, ठीक है, इतना समझ में आ गया, इस कोशन का एंसर हो जगा 1290 से 1316, ठीक है, आटोमेटिक आप इसको इलिमिनेट करके भी कर सकते हैं, पूछा जा सकता है आपको, ठीक है, ध्यान लखेगा, इस कोशन के अंसर क्या जगा, अलाओगिन खिल जी का साशनकाल, तो वो 1296 से 1316 तक चला था, इसके गुप्तिचरो को बरीद कहा जाता था, इसके काफी फेमस गुलाम का नाम मलिक गफूर, जो कि आपको पूछा जा सकता है, मलिक काफूर का नाम, कई बार आपको पूछा गया है, जिसको आप 1000 दिनारी के नाम से भी जानते हैं, पूछा जाता है 1000 दिनारी कौन था, तो वो मलिक काफूर होता, साउड इंडिया पे बहुत सारे सामराज को जीता भी था, बकसर का उद्ध कब गवा था, जब कि अगर प्लासी का उद्ध पूछा जाएगा तो बिलकुल 1757 में, सुराज दौला और हिक्टर जो है आपका पूछा रा सकता है आपका, क्या नाम हो जगा, क्लाइब के बीच, द्यान लखेगा, क्लाइब और सुराज दौला के बीच हुआ था, जो क्या आपको पूछा रा सकता है, 1757 में, ब्लाक हाल से कौन सम्बंदित हो जाएगा, तो वो सिराज दौला ही सम्बंदित हो जाएगे, पत्नी पती के बंधता दासी नहीं है, वो पती की तरह अपना रास्ता चुनने के लिए सकता है, ये किस ने कहा था, तो महात्मा गांदी ने कहा था, दिहान दखेगा, पूछा दा सकता, 1917 में, पहला अगर पूछा दाएगा, कहां पे, तो चंपारण से, आंदोलन की सुरुवात करी थी, गांदी जी ने पूछा दा सकता है, सबिना अग्या अंदोलन वस 1930 में, कहां से सुरू हुआ था, डांडी, और डांडी आतरा पूछा दाएगा, कितने दिनों तक चली थी, तो 24 दिनों तक चली थी, 1931 पूछा दाएगा, तो गांदी अर्विंद समझो था, और 1931 की गोल में, सम्मिलन में ही गांदी जी ने भाग हुई लिया, पित्वी के धरातल से, वायो मंदल की निम्रिखित संराशनाओं को वस्थित करें, यह अन्य अर्विंद सबसे पहली अर्थ से अगर प्रत बात करें, तो छोब मंदल सबसे नीचे ली, फिर उसके बाद समताप मंदल, मद्य मंदल और ताप मंदल हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, पूछा ढ़ा सकता है, एक नंबर का कोशिन, बनता है, कोशिन, पूछें, जियोग्राफिय में ने पढ़ा रखिए, देख लेजेगा, वाया है, सब डिटेल में जागा, किस प्रकार की मिट्टी की जल धारण की चमता सरवादिक होती है, तो वो क्या हो जाएगा, काली मिट्टी, काली मिट्टी की सरवादिक होती है, चिकनी मिट्टी की होती है, दोमट मिट्टी की होती है, जिस प्रकार की मिट्टियों की चमता क्या होती है, वो सरवादिक होत निम्लिखित में से कौन सी नदी पश्चन दिसा में बैती है तो वो क्या हो जाएगी नर्मदा ध्यान रखेगा कि पश्चन दिसा में कौन सी नदी बैती है तो वो हो जाएगी नर्मदा ये भी पूछा गया कई बार आपको डिस्टिक कौरि डिललुरल डिलॉतमन संस्ता के वर्स स्था पित की गई थी तो करी गई थी 19喔 कब पर करीगी थी में दूसरी बार 1980 में जिसमें छे बैंक का राष्टी करण किया गया था संप्रभु राज किस सब्सक्राइब में विचार करें एक देश में अन्य देश के सब प्रभुता के साथ उनके बिना संप्रभु हो सकता है युवेनों में सदस्रत्रा प्राप्त करने वाले देश संप्रभु कि क्या होता है कि जिनका अपना सब कुछ हो जो अपने शमान लोगों को रखें वही क्या हुआ इक सब्सक्राइब में कinku सम्सक्राइब में से जो तो जहाओ तेने वाले सरुपत्म समीति है तो देखे पंचाती राजविवस्ता जो हमारे हां थी टियर चलती है वो बलवंत रहें महता समीति के दरा दी गई थी अर्शोप महता के दरा टू टियर दी गई थी यो पंचाती राजवस्ता 1959 में सुरू हो थी नागार जीले से औ मौगार कहा जाएगा वो जाएगा राजस्थान पूछा जाता है एक नंबर का कोशन यह बनता है आपको सूचना अधिकार अधिनियम वर्स कब लाग हुआ तो देखें अक्टूबर 2005 में आपका लाग हुआ था आटी आई एक्ट वेरी वेरी इंपार्टन नोट डाउन को लिजेगा कंपर्म पूछा जागा आटी आएक्ट का फोर्स में आया तो वह 2005 में आया ता पूछा जा सकता है आपको ओमेगा थ्री वसा हम लोग उपस्थित होता है किसमें मचलियों में अक्रोट में ध्यान लखे का जो e Revenant Tenereals होते हैं उनके जो स्टमक होते हैं चार भाग में अमासर होते हैं वो चार भागों में बटे होते हैं केंडीजी मंतरी किरंडिजज उजय spinे और विष्णात मंदिर था जो की उत्तरते से Paul boat कि इन्दे सरकार दरा 25 जनवरी 2021 को पदम पुरसकारों की घोश्मा करी गई और आप्शन्स का है इस वर्स रास्पती रामनाथ कोविन ने 119 पदम पुरसकार की मंजुरी ती इस वर्स दो लोगों को मरनो परांद पदम पुरसकार दिया गया और जापान की पुर्ण पदान म पदम पूशन 17 लोगों को पदम पूशन और 107 लोगों को पदम स्री दिया गया इस बार जो कि आपको पूछा जा सकता है तो इस कोश्चन के आंसर क्या हो जागा यह सभी हो जाएगा ध्यान रखेगा 2021 का पूछा गया 25 जनवरी को दिया जाता है किस कंपनी ने हाले में व सोमा मंडल हो जाएंगे ध्यान रखेगा और भारती स्टेट बैंक का पूछा जाएगा अगर अभी पूछा जाएगा तो आपको दिखे सबसे पहले तो आपको पूछा जा सकते हैं कि इसके जो है कि कि CFO कौन है तो चरण जीज सिंग अत्रा हो जाएंगे और दिनेज खर्रा कौन हो जाएंगे इसके में हेड हो जाएंगे जो कि पूछा जा सकता है ONGC का पूछा जाएगा तो वो कौन हो जाएगा अलका मित्तर हो जाएंगे जो कि पूछी जा सकती है आपको इस question के answer भेल हो जाएगा जून 2021 में नीतिया एक दोरह SDG इंडेक्स में तीसरा समस्क्राइब जाएगा इस इंडेक्स में परेस्तान पर कौन सा है कई बार मैंने पढ़ा रखा SDG इंडेक्स में पूछा जाएगा तो क्या हो जाएगा sustainable development goals में पहला नंबर पर किरला हो जाएगा उत्तर प्रदेश आपका smart city में हो जाएगा आंद्र प्रदेश अगर आपको पूछा रहेगा तो स्कॉच अगर पूछा रहेगा state of the year किसको दिया गया आंद्र प्रदेश को दिया गया पूछा रा सकता है एक नंबर का question है इस question का answer के रहला पी विजेन सियम और आरिफ मुहम्मद खान गवर्नर 22 फरवड़ी 2021 को प्रस्तुद भारत उत्तर प्रदेश बजट 2021 से सम्मंदित कतनों पर विचार कीजे उत्तर प्रदेश के वित्र मंत्री 37 महाना है वित्तिवर से 2021 के लिए बजट विदान सभा में पेस किया पस्तुद बजट का आकार जो है वो 55,05,50,270 को पर अब बजट पर उत्तर प्रदेश के त्हास का सबसे बड़ा बजट था और यह अब क्रदेश का पहला पेपर लिस्ट बजट था तो जो सही इंसर हो जाएगा दुस्तो वो क्या हो जाएगा वो हो जाएगा 234 जो सही इंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा 234 जो है आपका perfect यानि सही इंसर है भारत की पहली bullet train कहां से कहां के लिए दोड़ेगी तो वो दोड़ेगी एहमदाबाद से मुंबई के लिए very very important और 600 km per speed के से बनाने वाली पहली train कौन होगी तो वो प्लस उसके लावा इसका पहला सब्मेलन जो है बैंग्नुरू में हुआ था इसका मुख्याले नेपाल में और सार्क स्टैबलिंट्मेंट उनीसों पचासी में थे बिल्कुल सही है यह द्यान लखीगा जो गलत है वो जाएगा option B ठीक है तो ध्यान लखीगा अगर पुछ इंपू में कन्फूजन में है गलत कर देते हैं जब कि स्रक सार्क पूछा जागा तो काट मांड़ो वी और डिस्प्लेस पिस तब किसकी हो जाएगी तो वह हो जाएकि मुलाला युसिप जाईगी इन्हीं कि 12 जुलाई को मलाला डेसलिबेट किया जाता है पूछा जाता है और इनके ओपर किताब मुवी भी बनी थी जिसका नाम हो जाएगा गुल मकई पुछा जाएगा गुल मकई किसके ओपर बनी थी तो मलाला उस्व जाई के ओपर ही बनाए गई थी उस भारती राज का नाम बताए जिसने सरवादिक नोबल पुरसकार विजिता दी है जाएगा वेस्ट बैंगाल ध्यान रखी का सबसे पहला नोबल पुरसकार विए ही से था उस भारती राज का नाम बताए जिसने ये कोशिन का एंसर हो जाएगा वेस्व बैंगाल उस प्रतम भारती का नाम बताए जो आसकर अवार्ड विजिता है भानु अथेया वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पूछा ड़ा सकता है कॉस्टिम की कडिग्री में भानु अथेया को जो है कि आसकर अवार्ड दिया गया था की सिध्धार्थ नगर काला नमाख महोष्डोका अरजिन मार्ट usage में किस वर्स में किया गया तो वह क्या गया सिध्धहारत नमख इस कोश्पिम के ऐसर जये चंद हो जाएगा चंदावर का योध गोरी ने ढकान रखे लक्ष्मी माथा के सिक्के चित्र को अंकित किराए था अपने सिक्कों पूछाला जाएगा लक्षमा के जो है कि चित्र को अंकित करया था अपने सिक्पे पे तो वह मुहमत गोरी हो जाएगा भारत में पुर्तगाली सामराज का वास्ताविक संस्थापा कौन कहा जाता है अलगुकर्क ध्यान लखेगा और अलगुकर्क ने ही गोवा पे कबजा किया था पुछा था गोवा पे किसने कबजा किया था अलगुकर्क ने पुर्तगाली भारत कौन आया वो हो जाएका वास्त को डिगामा कोचिंस अगर पुछा रगा पहला पुर्तगाली गवर्नेट जनुरल पूछा रगा तो वह जाएगा फ्रांशिस अलमेड़ा नोट डाउन कर ल अंग्रीर और फ्रांसीसियों के बीच होई थी जो की पूछा ला सकता है भारत में रहियत वाड़ी बंदोबस का सुरवात सरोपतन कहां की गई थी तो ध्यान रखी का 1802 में ये तमल नाडू मद्रास से सुरू करे थी सबसे पहले 1792 में वेसिकली आपको 1802 हो जाता है रहियत plus के question तो अमीद करता हूँ ये session आपको अच्छा लगा होगा तक्रीबन 30 question मैं आज आपको present किये प्रास extra details में भी तक्रीबन मैंने आपको उतने ही question present किये तो अगर से लगा होगा तो यई ह अगर आप unacademy join करना चाहते हैं free classes के लिए तो unacademy applications install कर लीजिए application install कर लीजिए play store से जहाँ पर मेंज रहागा प्लस आपको code apply करना पड़ेगा विम्ली साट्डेट 14 जो कि आपको हर page पे दिख रहा होगा मेरे हर page पे आप देख रहा होगे दिख रहा होगा उसको apply करके आप free classes देखे इन future अगर आपको लगता है कि free classes अच्छी लग रही है तो आप pit classes के लिए जा सकते हैं ठीक है और pit classes जो है आपको बहुत सारे benefits देती है जैसे उस category कि सारे educators free हो जाते हैं उनके top batches उनके batch courses टेसरी हो गया मॉक टेसरी हो गया प्लस आपको combat भी हो गया संडे को होता है आपको मिल जाता है आपको एक्स्ट्रा जो है कि facilities मिल जाती है उसमें भी code same ही यूज करना होता है जिससे आपको 20% का off 10% का code से और 10% का coins से off मिल जाता है तो आज लिए पस इतना ही thank you so much अपना ध्यान लखें मिलते हैं आपको कुछ और session के साथ और current affair और special GAGK के साथ तब तक अपना ध्यान लखें thank you so much bye bye take care